प्रिये दोस्तों, आज हम हमारा घर में एक उसर की संबन के बारे में जाने के हैं कि इसकी कुछ ऐसा में हिंदी में मां पिता जी बोलते हैं, इसकी कुछ शब्द होते हैं जैसे घर के सबसे बड़े बेक्टी होते हैं दादा जी उसको इंग्लिश में बोला जाता है Grand Father, दादा जी, यह है Names of Relationship Among Us, यह है हमारे बीच में आपसे रिमिशन, सबसर बड़े होते हैं, दादा जी इसको कि Grand Father कहा जाता है, फिर आती है दादी जी, Grand Mother, उसके बाद आते हैं पीता जी, जो कि Father, Finn, Mother, मा या माता जी, अंकल, चाचा जी, आंट, चाची जी, मैं टेंदर प्रदर प्रदर बोला जाएया दो चैरई या मवधेर बाइन, या मेरा जाता है, फिर आता है प्रदर यानि भाई, शिस्टर यानि बेहन, अगर कजिन प्रदर बोला जाएम votes खचेरा या व हमेरा भाई और कजल शिस्टर मोले चचेरा यांवेरे bephन फिर आता है नेप्यू नेप्यू का में की नेप्यों का मतलब होता ह। भती जी या भांजी दो नहीं होती है फिर आपने रहे ना जी ना जी को आपके फादर लड़किया को क्या कहेंगे शल्ग संगा पूत्र या लड़का आप अगर लड़किया थे प्रताजी या वह मी क्या कहेंगे डाटर वैसे आप अगर टादा जिश्ञ्टर क्या कहेंगे इस lesson में हमने relationship के बारे में जाना है, यह आप देखिये, यह relationship से बोलना पड़ता है, कई बार हम क्या कहता है, कि relationship बोलना नहीं आता English में, ऐसे हम मम्मी और पापा जो अंग्रेजी के word है, हिंदी में भी उपयोग करता है, हिंदी में मा या पिता जी कहा जाता है, पर हम घर में मा को मम्मी बोलते हैं, और पिता जी को पापा बोलते हैं, पापा और मम्मी अग्रेजी के शब्द होते हैं, अधर सही चीज़ जाना है कि लिए आप इसको पड़ें, प्रैक्टिस करें, धन्यक्रूश